हुआ दोस्तों एक बार फिर आप सब का स्वागत स्टोक ट्रेनर के हिंदी यूटूब चैनल पर और मैं हूँ आपका दोस संदी पहला उत दोस्तों मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो के अंदर निफ्टी के अंदर एक बाइंग कॉल स्जेस्ट की थी जिसके अंदर टार्गेट के तोर पर पहला टार्गेट 10,140-150 के आसपास का और दूसरा टार्गेट 10,200 का दिया गया था आज मारा पहला टार्गेट मीट होते हुए नजर आया उमीद करता हूं आप से अपने प्रोफिट बुकिंग कर ली होगी और अगर जिसकिसी ने भी मेरे दोस्त न आज ना सिरफ हमने उसके ऊपर ओपनिंग दी बिलकिए पूरा का पूरा दिन उसके ऊपर ही ट्रेड करते रहों क्लोजिंग भी काफी अच्छी आने 10,150 के ऊपर की दी है तो दोस्तों कर डेली टेक्निकल्स की बात की जाए तो यह किस परकार से बाजार ने एक राउंडिं 168 के आसपास दिखाई दे रहा है तो इस परकार जब कोई हमें ब्रेक आउट नए हाइस के ऊपर मिलता है तो बाजार के अंदर शोट्स बनी हुई थी वह अभी ट्रैप हो चुकी है वह सकता है कल हमें अच्छी खासी फॉलोइंग बाइंग देखने को मिले बाजार के अं जो उपरबंध होने में हम वीकली केंडिल्स पर कामियाब रहे थे और वहीं आज की जो हमारी जो नई जो वीक की सुरुवात होई है वह भी काफी अच्छी रही है हम तक्रीबन पोने परसेंट के गेन के साथ बाजार में कायम पूरा दिन बने रहे दोस्तों अगर आफें 10,200 के आसपास और 10,150 के आसपास हमें तक्रीबन 11,11,00,000 का पूर्स के अंदर ओपन एडिशन देखने को मिला है यह हमें दिखा रहा किस परकार से जो कॉल पूट राइटर्स हैं वो किस परकार से बिल्कुल कॉन्फिडेंस होके पूर्स की सैलिंग कर रहे है यह बाजार क देखने को मिलता है और उसके बाद हम नए हाइज की तरफ चल पड़ते हैं इस परकार जब किस की हम एक गैप के साथ नए हाइज बनाते हैं या पुराने हाइज को तोड़के लाइफ टाइम हाइज के ऊपर ट्रेड करते हैं तो फिलाल हम अंचार्टर्टरी में ट्रेड क के लिए जो मेरी ट्रेडर्स को राय रहेगी वह यहीं रहेगी कि आप जो अभी तक लोंग पोजिशन को कैरी कर रहे हैं उनको कैरी कीजिए स्टोपलोस को ट्रेल करके 10120 के आसपास लगा लीजी अगर आप नई पोजिशन बनाना चाहते हैं तो आप आपको थड़ा स्टो सब्सक्राइब कीजिए मिलता हूं अपने अगली वीडियो के अंदर दब तक के लिए खुश रहे हैं ट्रेडिंग करते रहे हैं हैपी ट्रेडिंग